दोस्तों, bollywood सेलिब्रिटीज पे कुछ नियम लागू नहीं होते। यहाँ चाहे आपकी उम्र तीस हो या चालीस हो या फिर पचास, आप जब चाहे शादी और किसी दूसरे की लाइफ की बर्बादी कर सकते हैं। अब बात कर रहे हैं एक ऐसी सेलिब्रिटी की जिनके कारनामों से बच्चा बच्चा वाकिफ है और उनका नाम है malaikaarora. दोस्तों, मलाइका तब ज्यादा सुर्खियों में आई जब उनका नाम उनसे 11 साल छोटे अर्जुन कपूर के साथ जुड़ा गया। ये बातें यहां तक पहुंच गई थीं कि अर्जुन कपूर और मलाइका को देर रात उनके घर स्पॉट किया जाता था। bollywood में जितने भी लव अफेयर्स देखने को मिले उसमें से ये कपल ने सबसे ज्यादा सुर्खियां बटोरी है। पहले तो ये दोनों ही अपने रिश्ते को एक नाम देने से कतराते थे, पर अब ये हाथों में हाथ डाले पब्लिकली अपने रिश्ते को एक्सेप्ट करते हैं। दोस्तों, मलाइका के इतने सारे अजीब किस्से और कारनामे हैं जिन्हें सुनने के बाद आपको सनी लियोनी भी आपको देवी की तरह लगने लगेगी। आपको पता है कि रोमांस और सोशल मीडिया की खबरें मलाइका को जितना बुरा बताती है, असल में वो उतनी बुरी नहीं है। दोस्तों, मलाइका ने बहुत कम उम्र में मॉडलिंग ज्वाइन कर ली थी। वो एक डांसर है जो ज्यादातर अपने डांस की वजह से हमेशा चर्चा में रहती है। साल 1990 में वो एमटीवी के लिए वीडियो शो के लिए चुनी गई थी। इसके बाद उन्होंने मॉडलिंग दुनिया में कदम रखा और धीरे-धीरे उन्हें कई विज्ञापनों की तरफ से ऑफर आने लगे। समय के साथ उनकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ गई कि एल्बम सॉन्ग गुरुनाल इश्क मिट्टा और bollywood फिल्म दिल से का आइटम नंबर छैया छैया के लिए उन्हें साइन कर लिया गया। पर दोस्तों, किसी भी नए बाहर वाले को bollywood में काम पाने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है यह तो आपको पता ही होगा। कहा जाता है कि मलाइका भी अपने शुरुआती दौर में वो सब कर चुकी है जो आज के दौर काम पाने के लिए किया करती है। उन्होंने अपने टाइम पर कई फिल्मों में आइटम नंबर किए हैं और सभी के सभी अपने दौर में सुपरहिट भी रहे हैं, जैसे कि गुरुनाल इश्क मिठा, छिया छैया, मुन्नी बदनाम हुई जैसे और भी कई सारे गाने हैं। सन 2000 में कई फिल्मों में आइटम नंबर करने के अलावा उन्होंने कैमियो अपीयरेंस भी किए। फिर 2008 में उन्हें अपनी लाइफ का बड़ा रोल फिल्म एमी में मिला, जो कि बॉक्स ऑफिस में बुरी तरह से फ्लॉप रही। 2010 में उन्होंने फिल्म दबंग का आइटम सॉन्ग मुन्नी बदनाम हुई किया। और दोस्त, मलाइका कई सारे टेलीविजन में जर्ज रह चुकी है। वह अभिनेत्री के रूप में बहुत सारी बड़ी-बड़ी फिल्मों में काम कर चुकी है, जैसे कि दिल से, बिच्छू, माँ तुझे सलाम, कांटे, हाउसफुल। इसके अलावा वह फिल्मों में पैसा भी लगाती है। वो एक सक्सेसफुल प्रोड्यूसर भी रह चुकी है। इतनी सारी बातें सुनने के बाद आपने ये जरूर सोचा होगा कि मलाइका का इतने सारे काम करती है तो वो पैसा कितना कमाती होगी। उसका जवाब सुनकर जरूर आप दंग रह जाएंगे। मलाइका एक फिल्मों में एक आइटम नंबर पर डांस करने के लिए करीबन 8.75 करोड़ रुपए चार्ज करती है।